क्या आपने गौर नहीं फरमाया पिछले कुछ सालों में, पाँच छः सालों में इंस्टाग्रामर्स, टिकटॉकर्स, you-tubers करोड़ों रुपए कमा चुके हैं या कमा रहे हैं, लाखों करोड़ों तक वो कमा रहे हैं। उन सब में एक चीज़ सबसे ज़्यादा कॉमन क्या थी? उनका personal brand. अपने इन प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल करके, अपने social media का, अपने Instagram, YouTube, Facebook, LinkedIn, Twitter, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल करके, अपनी क्रिएटिव वीडियोस का, अपने थॉट्स का, अपने क्रिएटिव आइडियाज़ का इस्तेमाल करके वो और पैसे कमा रहे हैं। और सिर्फ पैसे ही नहीं, उन्होंने एक फ़ैन बेस बना लिया, उन्होंने एक ऑडियंस बेस बना लिया कि अब उनको कंपटीशन देना, उनके लेवल तक जाना काफ़ी मुश्किल हो गया। और बस इतना ही नहीं, उन्होंने बिजनेसेस भी बहुत ज़्यादा खड़े कर लिए। सपोज़ एक बिज-, एक क्रिएटर है, उसका फ़ैन बेस आ गया, उसने एक और बिज़नेस स्टार्ट किया, एक और बिज़नेस स्टार्ट किया, एक और बिज़नेस स्टार्ट किया, तो वो अपने personal brand से, सिर्फ अपने अपने आप से, मतलब personal brand से उन्होंने बहुत सारे ब्रांड्स बना लिए। तो आज इस वीडियो सीरीज़ में, इस छः वीडियो सीरीज़ में हम personal branding की बात करने वाले हैं। आप अपना personal brand उनके लेवल का कैसे बना सकते हैं, सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप चलेंगी, सारी चीज़ें आपको सेंस बनाएंगी और आपको उसी डायरेक्शन में वैसे काम करना है और आप भी लाखों करोड़ तक कमा सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। आप अपना personal brand ऑलरेडी बना चुके हैं या आप स्ट्रगल कर रहे हैं, आपको अभी तक सक्सेस नहीं मिली है, या फिर आपने सोचा हो कि यार मेरे को काम करना है, मेरे को अपना बॉस बनना है, मेरे को सेल्फ एम्प्लॉयड बनना है, मेरे को वर्क फ्रॉम होम करना है, मेरे को इंटरनेट पे काम करना है। अगर आपने personal branding स्टार्ट कर दी है, शायद आपने अपना ब्लॉग लिखना स्टार्ट कर दिया, शायद आपने वीडियोस भी बनाई, शायद आपने उनको डाल भी दिया हो, शायद आप काफ़ी महीनों से डाल भी रहे हो, बट स्टिल आपको सक्सेस नहीं मिली। और वो लोग भी हो सकते हैं जिनको ये चीज़ करनी है, जिनको अपना personal brand बिल्ड करना है, जिनको अपने बिजनेस, जो अच्छा बिजनेस कर रहे हैं बट ऑफलाइन, उनको ऑनलाइन अपने नाम को पहले इस्टेब्लिश करना है, फिर अपने बिजनेस को इस्टेब्लिश करना है, उनके लिए ये वीडियो सीरीज़ है। आप सबके लिए ये वीडियो सीरीज़ है जो अपना personal brand बनाना चाहते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो में जाने से पहले, पूरी सीरीज़ में जाने से पहले मेरे को जान लो, ज़रूरी है, क्योंकि बिना मेरे को जाने personal branding कैसे सीखोगे? मेरी भी तो personal branding होनी चाहिए ना। So hi guys, Varun Wadhwa this side. I'm a founder of three companies, York Store, Add-on Plus and VN Skating Academy. शुरू करते हैं। तो ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको करना सबसे ज़्यादा पसंद है? मतलब कि अगर आप सो भी रहे हो और आपको कोई उठा दे तो आप करने बैठ जाए, आपको ऐसा है कि उसके लिए एकदम जुनून है, चाहे आपको फ्री में करना पड़े हो, ये चीज़ आपको सबसे पहले फिगर आउट करनी पड़ेगी। और इसी चीज़ को हम personal brand के थ्रू प्रमोट करेंगे और यहाँ से आपका बिजनेस बनाएंगे। ये चीज़ कुछ भी हो सकती है। सपोज़ मेरा एग्जांपल दूँ, आपको समझने में आसानी हो जाएगी। तो मेरे को बिजनेस आइडिया बनाना पसंद है, बिजनेस प्लान्स बनाना पसंद है, बिजनेस के बारे में डिस्कस करना पसंद है। लोगों को थोड़ा सा मतलब जो होते हैं ना, मतलब भटके हुए, मेरे को उनको डायरेक्शन मिलाने में मज़ा आता है, पता नहीं क्यों। उन कभी-कभी उनको लाते लाते ना यार मैं नेगेटिव ही बड़ा हो जाता हूँ, मतलब कि मेरे को ऐसा लगता है उनकी नेगेटिविटी मेरे में आ गई, बट ठीक है शायद मैं हैंडल कर लेता हूँ। तो मेरे को ये थोड़ा चैलेंजिंग लगता है और चैलेंजेस फेस करना मेरा नेचर है शायद, तो ये चीज़ मेरे को बहुत अच्छी लगती है। तो मेरे को अगर कोई कहेगा ना यार, मैं सो भी रहूँगा ना, उठा के कहेगा यार भाई मेरे को ना ये बिज़नेस आइडिया है या फिर मेरे को ये चीज़ समझ नहीं आ रही, इसको सबसे आसान चीज़ बताऊँ कि मतलब मेरे को ना कोई भी चीज़ को मोनेटाइज करने में ज़्यादा मज़ा आता है कि यार ये चीज़ है, अच्छा जैसे ये पेन है, अब इस पेन से पैसे कैसे कमा सकते हैं, या फिर ये आइडिया है, इस आइडिया से पैसे कैसे कमा सकते हैं। तो मेरे को चीज़ों को ना मोनेटाइज करने में बहुत मज़ा आता है। तो ये मेरा पैशन है, ये मेरी हॉबी है, तो इस चीज़ को मैं फ्री में कर सकता हूँ। तो ये मैंने स्टार्टिंग में बहुत फ्री में किया, मतलब जिन रेस्टोरेंट के साथ मैंने यॉक स्टोर के थ्रू काम किया, मैं उनको फ्री में बिजनेस आइडियाज़ देता था, मैं उनको फ्री में पूरा मार्केटिंग प्लान दे देता था कि digital marketing आप ऐसे कर सकते हो, आप अपना social media पर ये ये चीज़ें कर सकते हो। तो इस सीरीज़ में भी आपको फ्री में ही दे रहा हूँ एक तरीके से, बस बाद में पैसे कमा लेंगे हम जब मोनेटाइज हो जाएगी चैनल। बट ऐसी चीज़ें मेरे को करने में मज़ा आता है और यही चीज़ मैं अभी आपको जो कर रहा हूँ मैं फ्री में कर रहा हूँ, क्योंकि अभी मोनेटाइज नहीं है यूट्यूब चैनल। जैसे ही मोनेटाइज होगा तो मेरे को इस चीज़ से पैसे आने लग जाएंगे और भी मेरी digital marketing कंपनी है, मेरे को क्लाइंट्स भी मिलेंगे। तो ये चीज़ होती है personal branding. तो अभी मैं जो आपके सामने कर रहा हूँ, मैं अपनी personal branding कर रहा हूँ। मैंने आपको बताया यॉक स्टोर एडॉन प्लस, ये मैंने personal branding करी कि देखो मैं ये कंपनी का मालिक हूँ और इससे सबकॉन्शियसली इन लोगों की भी ब्रांडिंग हो गई, इन दोनों बिजनेस की भी ब्रांडिंग हो गई कि हाँ यॉक स्टोर, आपको लगेगा यार यॉक स्टोर क्या है। अब उनमें से अगर 100-200 वीडियो बंदे दो वीडियो देख रहे हैं, उनमें से एक बंदा जाएगा यार देख के आऊँ यॉक स्टोर है क्या, एडॉन प्लस करता क्या है। और फिर अगर उस बंदे से किसी को digital marketing की बात हो रही है, उसने मेरा एडॉन प्लस देखा और कोई बंदा पूछा यार मेरे को digital marketing की सर्विसेज चाहिए यार, वो कहेगा अरे मैंने यूट्यूबर देखा था, वो उसका चाहे उसको एडॉन प्लस ना याद हो, उसको शायद मैं याद हूँ, वो आएगा Varun Wadhwa सर्च करेगा, वो देखेगा वीडियो खोलेगा, अच्छा founder of three company York store Addon plus, वो एडॉन प्लस पे वेबसाइट पे पहुंचेगा और फिर वो उसको रिकमेंड कर देगा। ऐसे होता है, मैंने भी बहुत लोगों के लिए किया है। मेरे को कोई किसी की चीज़ याद नहीं रहती, मैं जाता था उनकी वापस वेबसाइट पे और फिर वहाँ से जाके मैं करता था रिकमेंड। तो ऐसे ही आपको भी फिगर आउट करना है कि आपके अंदर वो क्या चीज़ है। वो कुछ भी हो सकता है, वो हो सकता है आपको बुक्स पढ़ना बहुत पसंद हो, आपको हो सकता है वो बुक्स पढ़ने के बाद आपको लोगों को बताना पसंद हो, यार ये मैंने बुक पढ़ी इसमें ये ये चीज़ थी और ये बहुत औसम थी, ये वाली चीज़ तो पता ही नहीं है किसी को। या आपको नेट जियो देखना पसंद हो, आपको सिर्फ बैठ के नेट जियो देखना पसंद हो और उसमें आके एलियन हिस्ट्री देखना पसंद हो, एलियंस के बारे में जानना पसंद हो, या आपको इंसेक्ट्स के बारे में जानना पसंद हो कि मतलब यार ये इंसेक्ट्स की आठ टांगे क्यों हैं, इसकी चार क्यों नहीं है, इसके पीछे क्या लॉजिक है। तो कुछ भी हो सकता है। मेरे को गार्डनिंग पसंद है, मेरे को ये माली वाली चीज़ें पसंद है, वो कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है दुनिया जहान की कुछ। आपको शायद सिर्फ पेंसिलें भी पसंद है ना, तो उससे भी हम आपकी personal branding कर सकते हैं और आप उससे अपना personal brand बना सकते हैं कि यार मेरे को देखो, मेरे को दुनिया जहान की सारी पेंसिल्स के बारे में नॉलेज है कि पेंसिल में कौन सी लकड़ी सबसे अच्छी यूज़ होती है, पेंसिल के अंदर जो कार्बन डलता है वो कौन सा सबसे अच्छा होता है, फिर कितनी टाइप्स की पेंसिल होती है, कितनी कंपनियाँ हैं पेंसिल की, उनका बिजनेस मॉडल बता सकते हो कि उन्होंने कैसे प्रॉफिटेबल किया, वो कौन से एलिमेंट यूज़ करते हैं, उसमें कौन सा ग्लू लगता है। सिर्फ पेंसिल से हम पूरा personal branding कर सकते हैं आपकी। तो आपको यही चीज़ देखनी है कि आपको किस चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्ट है।
बात समझ आ रही है? नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। Internet, social media, Facebook, Instagram, YouTube, LinkedIn, Twitter, Pinterest, बहुत सारे social media प्लेटफॉर्म है, बट सबका अलग बिजनेस नेचर है, सबका नेचर अलग है। यूट्यूब पे आपका वीडियोस ज़्यादा प्रमोट होती है। ये नहीं है कि हम यूट्यूब पे फ़ोटोज़ नहीं डाल सकते, हम फ़ोटोज़ भी अपलोड कर सकते हैं, बट यूट्यूब पे वीडियोस प्रमोट होती है। Instagram आपका अब रील्स के लिए भी प्रमोट कर रहा है। Instagram Instagram थोड़ा सा वर्सेटाइल है, वो सारी चीज़ों को देख के चल रहा है। आपको ऐसे ही देखना पड़ेगा। LinkedIn LinkedIn पे थोड़ा सा ना स्लाइटली टेक्स्ट ज़्यादा प्रमोट होता है, मतलब वहाँ पे लोग टेक्स्ट ज़्यादा पढ़ना पसंद करते हैं। अब वो भी प्रमोट करने लगा, उसने भी स्टोरी का नया फीचर निकाला, तो आपको ये देखना है। और personal brand ना आप किसी भी चीज़ से स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपको आगे बताऊंगा तो हमको और ना बिज़नेस की दुनिया ना काफ़ी तेज़ी से बदल रही है। बिज़नेस क्या पूरी दुनिया ही बदल रही है, बट बिज़नेस की दुनिया काफ़ी तेज़ी से, पुरानी जो पुरानी आपकी ट्रेडिशनल मार्केटिंग थी वो अब ख़त्म होती जा रही है। मतलब मैं कहूँगा, मैं पढ़ता हूँ उसके बारे में, मेरे को मैं अपने आप को डिजिटल मार्केटर नहीं बुलाता, दो मैं digital marketing करता हूँ, बट मैं अपने आप को मार्केटर बुलाता हूँ, क्योंकि मार्केटिंग एक बहुत वास्ट फील्ड है जिसको आपको एक एक एलिमेंट समझना होता है और उसके अंदर एक पार्ट है digital marketing. जैसे आपका बहुत तरीके की मार्केटिंग होती है, डोर टू डोर नेटवर्क, बहुत ज़्यादा मार्केटिंग है, एफिलिएट, बट उसमें एक digital marketing पार्ट आता है जो कि सबसे ज़्यादा भी ट्रेंडिंग है। और अभी जैसे हम होते हैं ना बिजनेस के हिसाब से जो चीज़ सबसे ज़्यादा प्रॉफिट ला के देती है हमें वो करनी चाहिए। तो अभी जो प्रॉफिट ला के दे रही है ना बिजनेस की नेचर में, वो दे रही है digital marketing, क्योंकि डिजिटल अभी सारे डिजिटली एक्टिव हो रखे हैं सब, मतलब दो साल से लेके अस्सी साल के नब्बे साल के बूढ़े लोग भी सब इंटरनेट पे आए हुए हैं सब। तो यहाँ से आपको चीज़ समझनी चाहिए कि digital marketing का पोटेंशियल सबसे ज़्यादा है। मतलब मैं digital marketing marketing में बता रहा हूँ कि मार्केटिंग में अगर आप जाते हो तो उसमें digital marketing सबसे ज़्यादा पावरफुल है। तो अभी social media, तो आपको personal brand अपना कहाँ पे बनाना है। अब आप फेसबुक पे ऐड देके, अब सपोज़ देखो एक ये न्यूज़पेपर है और एक आपका फेसबुक या Instagram या कोई भी social media प्लेटफॉर्म है। अब आपको अपना जो बनाना है, आपको अपना personal brand बनाना है। अब आप personal brand बनाने के लिए पहले के टाइम पे क्या होता था, पहले के टाइम पे लोग अपनी न्यूज़पेपर में ऐड देते थे। तो अब उस टाइम पे लोगों को लगता था यार अपनी ऐड क्या दे के फ़ायदा, हम कंपनी की ऐड दे देते हैं, क्योंकि उस टाइम पे अपनी ऐड कौन देखेगा, मतलब समझ ही नहीं आएगा लोगों को कि भाई इसका अच्छा ये बंदा है, इसकी कंपनी है। तो उस टाइम पे लोग कंपनी के ऐड देते थे। बट अभी क्या हो रहा है, अभी इतना ईजी हो गया, इतना फ्री हो गया। अगर सपोज आप दस पोस्ट अपनी डाल रहे हैं Instagram पे तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसमें आपका कुछ पैसा नहीं लग रहा, सिर्फ मेहनत और टाइम लग रही है। बट आपका जो इस पर जाता, न्यूज़पेपर में जाता, उसके आपको चार्जेस पे करने पड़ते। अगर हम महीने का लेके चलते कि आपकी सौ रुपये की भी पोस्ट डल रही है तो आपका तीन हज़ार का खर्चा तो न्यूज़पेपर में ऐसे ही आ रहा था, जो कि सौ रुपये की नहीं होती, वो ज़्यादा की होती थी, और अभी भी बहुत महंगी है रेडियो पे, टीवी पे, इधर। तो यहाँ पे personal branding करना वे फार डिफिकल्ट था क्योंकि बहुत ज़्यादा पैसे लग जाते हैं। बट यहाँ पे ऑनलाइन डिजिटली हम पे पैसे लगाने की ज़रूरत ही नहीं है। स्टार्टिंग में तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। स्टार्टिंग में तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट स्टार्ट कर दो। अभी ये वीडियो देखते ही अपना personal brand कल ही लॉन्च कर दो। फोकस करो, हमको इस वीडियो सीरीज़ के बाद सबको जो जो ये वीडियो देख रहे हैं अपना personal brand लॉन्च करना है। अब मैंने आपको समझाया कि social media पे कितने लोग आ गए, दो साल से लेके अस्सी साल के, नब्बे साल के लोग आ गए हैं, तो वहाँ पे आपकी ऑडियंस बैठी है। और जितने भी डिजिटल मार्केटर्स हैं, मार्केटर्स हैं, वो वहाँ पे ही ऐड चलाते हैं जहाँ पे आई बॉल ज़्यादा हो, मतलब जहाँ पे लोगों की अटेंशन ज़्यादा हो। और सबसे ज़्यादा कहाँ पे भीड़ है अभी, सबसे ज़्यादा लोग social media पे, इंटरनेट पे भी जहाँ पे हैं वो social media पे। तो वहाँ पे social media पे अब आपको देखना है कि यहाँ पे सारे लोग हैं। अब अगर आप देख रहे हैं सीरीज़ और आप बिज़नेस में नहीं हैं, आपको पसंद ही नहीं है बिज़नेस करना, आप वो बंदे ही नहीं हैं, आप क्रिएटिव बंदे हैं, आपको गाने गाना अच्छा लगता है, आपको, आपको वीडियोस बनाना अच्छा लगता है, आपको सिर्फ टेक्स्ट लिखने पसंद है, आपको, आप बिल्कुल क्रिएटिव बंदे हैं, आपको बिज़नेस करना नहीं पसंद कि यार मैं ब्रांड्स के पास जाऊँ, मैं लोगों को ब्रांड डील्स करूँ, आपको वो सब नहीं पसंद। तो हम उसको भी बात करेंगे कि हम ये सारी चीज़ें कैसे कर सकते हैं। बट आप हैं क्रिएटर, आप अभी बिजनेसमैन नहीं हैं, आप एक क्रिएटर बनने वाले हैं। सबसे पहले personal branding का सबसे पहला स्टेप होता है क्रिएटर बनना, जो कि एक पार्ट है, personal branding का पार्ट है। तो अब आप एक क्रिएटर हैं, अब आपकी creativity हर जगह हो सकती है। आपको सोचना है वो अपने बारे में, आपको ब्रेनस्टॉर्मिंग करनी है। अब क्या होगा, आपको पता है कि यहाँ पे मार्केटर मार्केटिंग करने के लिए बैठे हैं। अब आपको एक चीज़ है, आपको पता है कि अब मैं यार रियल एस्टेट का काम करता हूँ, मैं सेल्समैन हूँ, मैं मार्केटर हूँ, या फिर मैं कोई गाने गाता हूँ, मैं खाना बनाता हूँ, मैं कुकिंग करता हूँ, मैं कपड़े सिलता हूँ, मैं मोची हूँ, मैं कुछ भी हूँ, आप जो कुछ भी हैं, आप यहाँ पे ऑनलाइन अपना काम कर सकते हैं। आप अपना ऑनलाइन अपनी मार्केट बना सकते हैं, अपने आप को प्रेजेंट कर सकते हैं, अपनी creativity डाल सकते हैं। तो अब आपको सारी बातें समझ आ गई है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हम शुरू करने वाले हैं, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ कि अब हम शुरू करने वाले हैं, एक्चुअल में शुरू करने वाले हैं। तो अब आपने देखा होगा कि एक छोटी सी किचन में एक बंदा खाना बना रहा है, एक कोई छोटी सी दुकानों पे जा जाके अपनी वीडियोस बना रहा है कि देखो ये जूते इस दुकान पे मिल रहे हैं, ये सस्ता दुकान पे ये मिल रहा है, इस दुकान पे ये ज़्यादा बेटर मिल रहा है। कुछ लोग वो कर रहे हैं, कुछ लोग अपनी लोगों को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, उसको रोस्टिंग कहते हैं। कुछ लोग बैठ के बस ये देख रहे हैं यार ये कितना गंदा कंटेंट बना रहा है, कितना अच्छा कंटेंट बना रहा है। कुछ लोग वो कर रहे हैं, कुछ लोग गेम्स खेल रहे हैं ऑनलाइन, गेम्स खेल के अपना पैसा कमा रहे हैं। कुछ लोग मतलब कुछ भी कर रहे हैं जो उनको पसंद है करना, जो उनका पैशन है। किसी को बोलना, अब जैसे मैं हूँ, मेरे को, मैं आपको कुछ पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको कुछ समझा रहा हूँ, तो मेरे को ये करना पसंद है, तो वो चीज़ अब समझ आ रही है। तो सबसे ज़्यादा इस चीज़ में क्या लगता है आपको, पैसे नहीं लगाने, आपको जो लगाना है वो है आपका टाइम और आपकी मेहनत, आपकी एनर्जी। social media का पहला रूल यही है कि आपको आते ही सबसे पहला जो लोग कहते हैं ना यार पैसे इन्वेस्ट करने हैं, ये होगा वो होगा, कुछ नहीं करना। आपको बहुत सारा टाइम, बहुत सारी एनर्जी लगानी है, क्योंकि ये थोड़े का खेल नहीं है, ये थोड़े में रहने वाला नहीं चीज़ है, क्योंकि आपको बहुत बड़ी चीज़ें ला के दे रहा है, बहुत बड़े फ़ायदे दे रहा है, बहुत बड़ा फेम दे रहा है, बहुत बड़े अमाउंट्स दे रहा है, तो ये थोड़े में कैसे होगा, नहीं होगा ये। तो इसके लिए आपको टाइम और एनर्जी तो डालने ही पड़ेंगे। आपको समझ आया कि आपको टाइम और एनर्जी काफ़ी डालनी है। बट अब ये बहुत सारे लोग वो भी होंगे जो साथ में जॉब्स कर रहे हैं, जो साथ में अपना कुछ और स्टार्टअप कर रहे हैं, जो साथ में अपनी चीज़ें कर रहे हैं, उनको ये टाइम नहीं मिल रहा। उनको है कि हम personal brand नहीं बना सकते क्योंकि हमारे पास रिस्पॉन्सिबिलिटी है। personal brand एक बिज़नेस है। अब आप इसको personal brand बना रहे हो तो आप इसको बिज़नेस बना रहे हो, अपने आप को बेचने वाले हो। यहाँ पे आप अपनी creativity जो आपने बनाई है, एक सिंगर क्या होता है, क्रिएटिव होता है। वो सिंगर जब तक घर में गा रहा है वो creativity है, जैसे ही वो बाहर ला रहा है, वो उसके पैसे ले रहा है वो करने के, तो वो बिज़नेस कर रहा है। तो ऐसे ही आप हो। अब आप क्या कर रहे हो, आपने एक अपनी creativity रखी, तो अब आप अभी नहीं कर सकते। आपको है कि यार मैं जॉब कर रहा हूँ, या फिर आपके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है, आपके घर में आपको टाइम नहीं मिलता, आपको कुछ बहुत ज़्यादा और काम होते हैं, आप नहीं कर सकते, तो आपको टाइम और एनर्जी डालने पड़ेंगे। तो आप कैसे कर सकते हैं, आप दिन के एक घंटे से दो घंटे से भी शुरू कर सकते हो। चौबीस घंटे होते हैं, जैसे आपके आठ घंटे की जॉब है, उसमें से देखो चौबीस घंटे में से आप अपना पूरा शेड्यूल देखो और उसमें से सिर्फ डेडिकेटेड दो घंटे निकाल लो कि यार मैं दो घंटे काम करूँगा बस इस पर, Instagram पे सिर्फ दो घंटे काम करूँगा, यूट्यूब पे सिर्फ दो घंटे काम करूँगा, उससे ज़्यादा काम नहीं करूँगा। पूरा लिमिट, बट वो दो घंटे स्ट्रिक्टली फॉलो करने हैं। वो दो घंटे ऐसे हैं कि मतलब वो करने करने ही हैं। अगर आज से स्टार्ट कर रहे हो तो आज से आगे के छः महीने तक प्लान कर लो कि दो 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 घंटे तो मैं दूंगा, एक्स्ट्रा दे रहा हूँ तो वो बहुत अच्छा है, वो सोने पे सुहागा है। अगर एक मिनट भी कम कर रहा हूँ तो मैं अपने बिजनेस में सीरियस नहीं हूँ। अब काफ़ी ज़्यादा लोगों को लग रहा होगा बस दो घंटे, दो घंटे में क्या ही होता है यार। तो दो घंटे में, दो घंटे की बात नहीं है, आपके कंटेंट की बात है, आपकी क्वालिटी की बात है। अगर आपकी कंटेंट में दम है, अगर आपकी बात में दम है, आपकी चीज़ में दम है, अगर आपको लग रहा है कि यार हाँ ये चीज़ मैंने जो निकाली है वो ऑडियंस जितने लोग देख रहे हैं उनको ये बहुत पसंद आ जाएगी, तो आपके पास फॉलोअर्स आने ही आने हैं। अगर आपकी चीज़ ऐसी है जो कोई और नहीं कर सकता, जो सिर्फ आप करके दे सकते हैं, जो सिर्फ आपकी चीज़ है, जो और किसी के पास नहीं है, वो बहुत ऑसम है, वो बहुत क्रिएटिव है, तो वो चीज़ आपके पास फॉलोअर्स आ जाएंगे, आपका फ़ैन बेस बनेगा, आपकी एक दो तीन कर करके हर दो घंटे की मेहनत से एक फॉलोअर भी आ रहा है स्टार्टिंग में, तो वो बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ है और आते ज़्यादा ही हैं। अब अगर सपोज़ वो दो घंटे आप निकाल रहे हैं और उसमें आपको मार्केटिंग भी देखनी है, creativity भी देखनी है, तो आप ढूंढो, वो ढूंढो कि जैसे मैंने स्टार्टिंग में क्या किया था, मैंने अपनी बहन को बोला था, वो छोटी बहन को बोला था कि यार मैं ये चीज़ कर रहा हूँ, तू बस फेसबुक पे डाल दियो, तू बस अपलोड कर दियो। तो ये चीज़ें होती हैं, आपको देखना होगा, वो इंसान, वो बंदा देखना होगा। अगर स्टार्टिंग में आप कर सकते हो तो दो घंटे निकाले, आप दो दिन में एक वीडियो आउट करो, दो दिन में एक ब्लॉग आउट करो, एक दो पॉडकास्ट आउट करो, देख लो अपने हिसाब से, बट करो, रुकना नहीं है। और क्या होता है, आपको लग रहा होगा कि यार मैं बिज़नेस वाला हूँ ही नहीं, मेरे को, मैं बिल्कुल बिज़नेस टाइप का नहीं हूँ, मेरे को मार्केटिंग नहीं पसंद, मेरे को कुछ नहीं पसंद, मैं क्रिएटिव हूँ, मैं सिर्फ गाने गाता हूँ, मेरे को और कुछ नहीं पता। तो वो दोस्त ढूंढो, वो इंसान ढूंढो, वो आपकी मम्मी भी हो सकते हैं, वो आपके पापा भी हो सकते हैं, बड़ा भाई, छोटी बहन, कोई भी हो सकता है वो, कि वो अपलोड कर रहा है, वो मार्केटिंग देख रहा है, वो लोगों से बात कर रहा है कि हे My new song is out, please like share subscribe. तो वो बंदा देखो वो कौन कर सकता है। अगर आपको वो चीज़ करना नहीं पसंद, आपको सिर्फ डालना पसंद है, आपको creativity, आप देखो वो पार्टनर हो सकता है वो आपका, वो आपको, आपको उसको बिजनेस पार्टनर बनाओ। आप देखो ये चीज़ जो आप स्टार्ट करो ना social media पे, ये बड़ी तो होगी, ऑफकोर्स होगी। अगर आप रुकोगे नहीं ना तो ये ऑफकोर्स बड़ी होगी। अगर आपकी चीज़ अच्छी है, अगर ढिंचैक पूजा ऐसे भी रेगुलर होकर पर चीज़ डाल सकते हैं और वो बड़ी हो सकती है, तो आप तो उससे फर्स्ट डे से ही बेटर हो, है ना। तो आप तो बेटर हो ही, तो आपने तो ग्रो करना है डेफिनेटली। बट एक चीज़ है जो आपको बिल्कुल रेगुलर रहना है, आपको रुकना नहीं है, बट आपको बिजनेस भी नहीं करना, तो आपको वो बंदा देखना है जो आपका बिजनेस चीज़ें संभाल ले। अगर आप अब इसको ना बिजनेस की तरह हम लेके चल रहे हैं, तो आपको देखना है, आप बिजनेस भी पार्टनर के साथ करते हो, भाई फाइनेंस तो देखेगा, मार्केटिंग मैं देखूंगा, सेल्स तो देखेगा, ये अकाउंटेंट और ये सब कुछ मैं देखूंगा। तो ये सब आप चीज़ें देख के करते हो ना, तो आपको यहाँ पे भी बंदा देखना होगा कि भाई creativity मेरी, मार्केटिंग तेरी, एडिटिंग मेरी, पोस्टिंग तेरी। तो आपको वो बंदा ढूंढना है। अगर वो नहीं रहेगा, मतलब अगर आप बिजनेस वाले हो तो तो वेल एंड गुड, अगर नहीं हो तो ये चीज़ आपको देखनी है। आपको सारी चीज़ें सेंस बना चुकी हैं। अब एक क्या करते हैं, अब एक एग्जाम्पल लेके चीज़ को समझते हैं। एक आपको इवेंट उठाना पसंद है, आपको इवेंट करना पसंद है, आपको बर्थडे पार्टीज होस्ट करनी पसंद है, चाहे वो आपकी पर्सनल हो। अब आपको कैसे ऑनलाइन लाना ना, आपको अपना बिजनेस ऑनलाइन स्टार्ट करना है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप एक बंदे हैं जिसके पास पैसे भी नहीं है, मैं ऐसा लेके चल रहा हूँ, सपोज मैं हूँ, मैं मेरे पास पैसे भी नहीं है बट मेरे को ये सारे शौक है, तो मैं क्या करूँगा, मैं अपने घर में बारबेक्यू करता हूँ। सपोज़ मैं चिकन लाता हूँ, तो मैं जाऊँगा, सिर्फ फ़ोन उठाऊँगा, सिर्फ अपना लीड वाले MIC यूज़ करूँगा। अब मैं देख रहा हूँ मैं बहुत बिल्कुल पैसे नहीं है, बस फ़ोन है, तो अब मैं जाऊँगा, मैं वहाँ से कोयले खरीद रहा हूँ, तो मैं बस वीडियो में दिखा रहा हूँ कि ये देखो, ये मेरा यहाँ से मैं कोयले ले रहा हूँ, ये कोयले एक किलो इतने के आ रहे हैं, पैंतीस रुपये के आ रहे हैं। उसके बाद मैं चिकन वाली शॉप पे जाऊँगा, देखो हाई फ्रेंड्स, मैं चिकन वाली शॉप पे हूँ, मैं चिकन वाली शॉप से चिकन ले रहा हूँ और ये मैंने एक किलो चिकन ले लिया। अब मैं जा रहा हूँ अपने घर। फिर अब मैं घर आ गया और देखो गाइस, मैंने ये चिकन मैरिनेट किया, इसमें ये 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 डाला और इतनी देर तक छोड़ दिया। अब मैं इसको मैरिनेट कर दिया, अब ये देखते हैं कैसा बनता है गाइस। फिर गाइस देखो अब कोयले गर्म हो रहे हैं, कोयले को गर्म करने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा ये पेट्रोल डाला या कुछ भी किया और ये अब ये ऐसे हो गया फ्रेंड्स। <laughs> ऐसे कर करके आपने बनानी है, पहली वीडियो ऐसे ही बनती है, ठीक है, पहली वीडियो बकवास से होती है, हंस-, हंसना नहीं है किसी ने। तो अब आपको चीज़ समझ आ गई, मैंने ये वीडियो ऐसे बना के पूरा एक्सप्लेन करके आउट कर दिया। अब सपोज़ किसी को बारबेक्यू करना है फर्स्ट टाइम, जैसे होता है ना कि फ्रेंड्स के साथ मिलके बारबेक्यू करना है, यार वो डालेगा how to do barbecue, बहुत ज़्यादा लोग होंगे, मतलब पोटेंशियल है। अगर हमारे देश में, देश क्या पूरे वर्ल्ड में करोड़ों में लोग हैं ना, तो करोड़ों में से दो से दस बंदे तो ढूंढेंगे ही। और मैंने आपको कहा था आपकी दो घंटे की मेहनत से अगर एक फॉलोअर भी नया आ रहा है ना, तो आपका कौन, आपकी मेहनत वर्थ it है।
क्योंकि वो एक स्नोबॉल इफेक्ट होता है इसमें, एक आया, एक ने दूसरे को बुलाया, दूसरे फिर दो ने एक एक को ही बुला के चल रहे हैं, तो दो ने चार, चार ने आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, ये जैसे मेमोरी कार्ड चल रहे हैं ना, वैसी पूरी आपकी सीरीज़ बनती रहेगी। तो स्नोबॉल इफेक्ट तो चलेगा। अब आपने ये चीज़ किया, फिर आप क्या करोगे, धीरे धीरे आपका चैनल बढ़ रहा है, उसके बाद आपने आपकी इंप्रूवमेंट भी हुई, आपने डी एस एल आर ले लिया, अब आप ब्लॉगर हो, हाय फ्रेंड्स व्हाट्सअप, देखो मैं यहाँ आया हुआ हूँ ये शॉप पे, ये पेस्ट्री पॉइंट है, अगर आपको बर्थडे के लिए केक्स चाहिए तो ये पेस्ट्री पॉइंट से लेना, इनका बहुत अच्छे होते हैं। हाँ जी सर, पेस्ट्री पॉइंट वाले सर मेरे को इसके हज़ार रुपये दे दो। <laughs> ऐसे ही होता है। फिर आप धीरे धीरे उनसे पैसे लेंगे, आपकी ऑडियंस होएगी, फिर लोग आपको कॉल करेंगे, आप बोल सकते हैं हाय फ्रेंड्स, अब मेरा चैनल वन मिलियन हो गया है या टू हंड्रेड के हो गया, थ्री हंड्रेड के हो गया, अब मैं अपनी कंपनी खोल रहा हूँ, अब अगर आपको बर्थडे पार्टी उठानी है बहुत औसम, जैसे मैं उठाता हूँ मैं करता हूँ, तो आप मेरे को कांटेक्ट करो, नीचे डिटेल है, या आप मेरी वेबसाइट पर भी जा सकते हैं। ऐसे कर करके आप एक बहुत बड़े इन्फ्लुएंसर बन सकते हैं और ये चीज़ वर्क करती है, बहुत लोगों ने की है। तो आपको एक एग्जाम्पल मिल गया, बहुत लेम लैंग्वेज में बहुत आसानी से मैंने आपको समझा दिया कि ऐसे चीज़ ग्रो हो जाती है। थोड़ा ये मजाकिया हो गया, बट अगर आप इसको सीरियसली करते हो, इसी चीज़ को सीरियसली करते हो, तो यू कैन डू इट, और आप फिर लोगों को मैनेज करने के लिए रख सकते हो। फ्रेंड्स मेरी वेबसाइट पे कॉल कर लेना, ये नंबर मैंने नीचे डाल दिया, बोर्ड लाइन नंबर है, आपको एक लड़की जवाब देगी, आपको पैकेजेस समझा देगी सारे, और ऐसे ऐसे करके आपका सब हो जाएगा। नेक्स्ट वीडियोस में मिलते हैं, सब्सक्राइब कर लेना please friends. All right, bye, see ya, thanks.